है। अब हसमुख कहता है कि अब हम जो है फ़ार्मिंग, जो हम खेती कर रहे हैं ना, वो बहुत ही होशियारी से कर रहे हैं। हम we grow अब वही फ़सलें उगाते हैं हम जो मार्केट में आसानी से बेची जा सकती हैं प्रॉफिट के साथ, और इससे हमारी जो लाइफ है ना, वो भी काफ़ी अच्छी होती जा रही है दिन ब दिन। अब मगर क्या है, जो ये बीज था, जो ये बॉक्स में बिल्कुल भूला हुआ पड़ा हुआ था, ये क्या है, I and other seeds had our doubts. मतलब ये कहता है कि मैं और जो मेरे दूसरे भाई जो सीड्स हैं, बीज हैं, उनके पास, हमारे पास अलग डाउट्स हैं। क्या सच में ये प्रोग्रेस है? क्या सच में ये लोग आगे बढ़ रहे हैं? अब हमारे जैसे सीड्स की कोई ज़रूरत नहीं है। जानवर जैसे कि बुलक्स, अब ट्रैक्टर आ गए हैं तो बुलक्स, बैलों की भी कोई ज़रूरत नहीं है। ट्रैक्टर ने लोगों का भी काम कम कर दिया है फील्ड में। तो जो लोग पहले खेतों में काम किया करते थे, अब वो लोग पैसा कैसे कमा रहे हैं, ये वाली चीज़ें भी तो सोचने की हैं। अब नेक्स्ट आता है इसका मोर एंड मोर एक्सपेंसेस, ज़्यादा से ज़्यादा खर्चा। अब नेक्स्ट ट्वेंटी ईयर्स में, आगे बीस सालों में और भी ज़्यादा चेंज आए। अब काउज और बफेलोज के बिना जो काउ डंक था, काउ और बफेलो तो रही नहीं जैसे पहले थी गाय भैंसें इतनी ट्रैक्टर्स की वजह से, तो अब काउ डंक मतलब जो उसका गोबर था वो भी नहीं रहा। तो अब फील्ड्स में फर्टिलाइज़र, उर्वरक, जिससे जो फील्ड की, खेत की उगाने की क्षमता बढ़ती है, वो नहीं रही। तो हसमुख को अब फर्टिलाइज़र खरीदने पड़ते हैं। ये नए, अब जो नए काइंड के जो सीड हैं, जो क्रॉप उगाई जाती हैं, वो ईजिली बहुत ही आराम से जो इंसेक्ट है ना, कीड़े, कीड़ों से जो नए तरीके के जो बीजों से फसलें उगाई जाती हैं, इन पे कीड़े बड़ी जल्दी अटैक कर देते हैं। तो इसमें दवाइयाँ छिड़कनी पड़ती हैं उनको कीड़ों को दूर भगाने के लिए। तो ये दवाइयाँ जो हैं ये बहुत ही ज़्यादा गंदी स्मेल करती हैं, इनमें से बदबू भी काफ़ी ज़्यादा आती है और ये काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव, काफ़ी ज़्यादा महँगी भी ये पड़ती हैं। कैनाल वाटर, कैनाल का जो पानी है, कैनाल वाटर, ये अब मतलब एनफ नहीं है, काफ़ी नहीं पड़ता नई फसलों के लिए। तो जो फार्मर्स हैं उनको पंप लगाने पड़ते हैं ज़मीन में से पानी को निकालने के लिए, और इन सारे एक्सपेंसेस, इन सारे खर्चों को उठाने के लिए जो किसान है उसको लोन लेना पड़ता है बैंक से। अब उसको काफ़ी ज़्यादा कम प्रॉफिट हो, हो पाता है क्योंकि वो बैंक से जो लोन लिया है उसको वापस भी करना पड़ता है, तो प्रॉफिट भी कम हो गया। अब हर कोई क्या है, कॉटन उगा रहा है, तो कॉटन के प्राइस भी इतने ज़्यादा नहीं हैं जितने पहले हुआ करते थे। अब सॉइल भी ऐसी नहीं है जैसे पहले हुआ करती थी। एक ही क्रॉप को बार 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 उगाने से क्या है, और इतने सारे केमिकल जो डाले जाते हैं, इससे सॉइल पर बहुत ही बुरा असर पड़ा है और इससे अब सॉइल इस तरीके की हो गई है कि कुछ भी अच्छे से नहीं उगाया जाता है और अब फार्मिंग से, खेती करने से पैसे कमाना बहुत ही मुश्किल हो गया है।
और जो हसमुख है वो भी समय के साथ काफ़ी बदल गया है, वो काफ़ी टेंस, परेशान रहने लगा है और जल्दी ही उसको एंग्री हो जाता है, वो उसे गुस्सा आ जाता है। उसका जो एजुकेटेड, पढ़ा लिखा जो उसका बेटा है जिसका नाम परेश है, वो फार्मिंग नहीं करना चाहता, वो उसको नहीं करनी खेती। वो एक ट्रक ड्राइवर बन गया है। आफ्टर ऑल अब बैंक से जो लोन लिया था उसको भी तो रिपे करना है, वापस करना है। परेश को कई कई दिन हो जाते हैं घर वापस आए, कहीं कहीं दो दो दिन, कहीं कहीं हफ्ते उसको वापस आए घर में हो जाते हैं। फिर एक दिन परेश आया और कुछ ढूंढने लगा इधर उधर इधर उधर। फिर उसने अपनी बा को आवाज़ लगाई और कहा कि दादाजी का जो वुडन सीड वाला बॉक्स था, दादाजी ने जो लकड़ी का डिब्बा बनाया था जिसमें वो सीड रखा करते थे, वो कहाँ है? अब वो मेरे लिए बड़ा ज़्यादा यूज़फुल रहेगा कि मैं उसमें स्क्रू और टूल्स जो मुझे ट्रक में इस्तेमाल करने के लिए चाहिए होते हैं वो मैं उसमें रखूँगा। अब सीड बोलता है, अब आपको समझ आया कि मैं अपनी स्टोरी आपको क्यों सुना रहा हूँ। तो ये है आगे, अब देखते हैं। अब ये है, ये वाला जो ग्रीन बॉक्स है, इसका देखते हैं इसमें क्या क्या है। तो इसमें क्या है, भास्कर भाई फार्म, भास्कर भाई हैं, उनका एक खेत है जो देहरी विलेज में, देहरी एक विलेज का नाम है, गांव का नाम है, जो कि है गुजरात में। उसका ये स्टोरी है। तो ये बच्चे हैं, ये जब कहते हैं, जब एंटर करते हैं फार्म में तो बहुत ही ज़्यादा सरप्राइज्ड हो जाते हैं, चौक मतलब चौंक जाते हैं, हैरान हो जाते हैं जब ये देखते हैं डेड लीव्स, मतलब बिल्कुल सड़ी हुई जो पत्तियां हैं और वाइल्ड ग्रास, ऐसे ही जो उगी हुई ग्रास, घास है, हर तरफ घास और सूखी पत्तियां ही पड़ी होती हैं। कुछ जो ट्री की ब्रांचेस होती हैं उसमें जो पत्तियां हैं वो भी सूख के गिर रही होती हैं और उनको कीड़े खा रहे होते हैं। और मगर कई कई प्लेसेस पे कलरफुल रंग बिरंगी लीव्स होती हैं। तो उनको लगता है ऐसा क्यों? तो भास्कर भाई उन्हें कहते हैं कि ये क्रोटॉन के प्लांट हैं। क्रोटॉन के जो प्लांट होते हैं ना, वो ये सिग्नल दे देते हैं कि कहाँ कब जो है सॉइल, मतलब जो धरती है उसमें वो हो चुकी है, ड्राई हो चुकी है, मतलब उसमें नमी ख़त्म हो चुकी है। ये वो क्रोटॉन के प्लांट जो हैं वो बता देते हैं। और बच्चे सरप्राइज हो गए कि ये किस तरीके से जो रूट्स हैं क्रोटॉन की, वो मतलब वो बताते हैं जो भास्कर भाई हैं कि क्रोटॉन की जो लीव्स हैं ना वो ग्राउंड में बहुत अंदर तक नहीं जाती हैं। So when the top layers of the soil become dry, जब ऊपर की लेयर ड्राई हो जाती है तो क्रोटॉन की लीव्स मुड़ के और लिम्प हो जाती हैं, तो मतलब उल्टी होके ऊपर की तरफ को आ जाती हैं। तो ये सिग्नल मिल जाता है भास्कर भाई को कि उनको अब फार्म में पानी देने की ज़रूरत है। और हमने ये भी देखा कि सॉइल सॉफ्ट थी और क्रम्बली थी, सॉफ्ट सी और क्रम्बल मतलब मुड़ सकती थी, इस टाइप की वो सॉइल हो रखी थी सॉफ्ट सी।
और हमने वहाँ पर देखे बड़े बड़े कोकोनट के ट्रीज़ थे और जिसमें बहुत सारे फ्रेश कोकोनट लगे हुए थे। और हमने सोचा कि यहाँ पे कुछ स्पेशल टाइप के फर्टिलाइज़र डाले जा रहे होंगे, इतने अच्छे ये फ्रूट्स हो रहे हैं यहाँ पे कोकोनट के। तो भास्कर भाई ने कहा, नहीं, वो कोई फर्टिलाइज़र नहीं खरीदते हैं, फैक्ट्री में बना हुआ सॉइल जो है वो फर्टिलाइज़र का खुद ही फर्टिलाइज हो जाती है। जब जो सूखी पत्तियाँ हैं वो सड़ करके नीचे गिरती हैं, ज़मीन में मिट्टी के साथ मिक्स हो जाती हैं। उन्होंने सॉइल डग करी और दिखाया कि थाउजेंड्स ऑफ़ अर्थ वॉर्म्स जो हैं वो मिट्टी में थे। अर्थ वॉर्म जो होते हैं वो फार्मर के बेस्ट फ्रेंड होते हैं। अर्थ वॉर्म क्या करते हैं कि वो नीचे डिग करते रहते हैं, खोदते रहते हैं ज़मीन को और वो टनल जैसी बना लेते हैं, जैसे कि रास्ते बना लेते हैं ज़मीन के अंदर। अब वो जो रास्ते बनाते हैं खोद खोद के, उससे क्या होता है कि ज़मीन में ना हवा और पानी आराम से जो है वो ट्रेवल कर पाता है। इससे क्या होता है, बहुत ज़्यादा ज़मीन फर्टाइल हो जाती है। जो डेड लीव्स और प्लांट्स हैं उनको भी सड़ा देते हैं अर्थवॉर्म्स, और अपनी जो ड्रॉपिंग्स होती हैं इन सारी की सारी ड्रॉपिंग से सॉइल जो है ना वो काफ़ी फर्टाइल हो जाती है। तो फर्टाइल सॉइल जो है वो उसमें सारी की सारी फसलें अच्छे से उग सकती हैं और फर्टिलाइज़र बाज़ार से ख़रीदने की ज़रूरत भी नहीं है। अब प्रवीण ने अपने अंकल के बारे में भी बताया जो सिटी में रहते हैं, उन्होंने भी एक अपने गार्डन में एक पिट, एक गड्ढा बना रखा है जिसमें वो सूखी हुई पत्तियाँ, किचन का बचा हुआ जो वेस्ट होता है, जैसे कि खाना बच गया और सब्जी काटी तो पत उसकी छिक्कल बच गए, वो सब क्या करते हैं वो एक गड्ढे में डाल देते हैं। उसमें अर्थवॉर्म्स हैं उनके वहाँ भी। और ये जो है जो पूरा वेस्ट है ये कंपोस्ट में, देखिए ये जो वेस्ट है ना ये पूरा का पूरा कंपोस्ट में चेंज कर देते हैं ये जो होते हैं अर्थवॉर्म्स। तो इसको हम नेचुरल फर्टिलाइज़र बोलते हैं। तो उसके अंकल जो हैं वो इतना अच्छा फर्टिलाइज़र भी लेकर के आ पाते हैं बिना पैसा खर्च किए। तो वो बताते हैं कि हमने कुछ जो है कोकोनट खाए वहाँ पर जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी थे। अब journey of bajra seed from a field to plate ये हम लोगों को बताई गई है। तो हम ये देखते हैं, देखिए सबसे पहले बाजरे का जो पेड़ था वो उसमें से बाज ये इसको तोड़ा गया। फिर बाजरे के उसमें ना बाहर की तरफ कुछ वो लगी होती है, एक कॉब होता है, मतलब आप समझ लीजिए कि बीज उसके बंद अंदर बंद होते हैं। फिर उसमें से ओखली में कूट करके इसको बीज निकाले जाते हैं। फिर बीज को और ज़्यादा पीसा जाता है। जब पीसने के बाद ये आटा बन जाता है। फिफ्थ स्टेप पे आटे के बाद पानी में मिला के डो, आटे को रोटी बना सेकने के लिए डो मतलब मला जाता है। फिर इसकी रोटी बनाई जाती है तवे पे डाल करके, फिर फाइनली रोटी खाने के लिए हमें मिल जाती है। तो ये चैप्टर हो गया कंप्लीट। अब।